हेलो दोस्तों मैं आपके फ्रेंट सोरी इंदर को और स्वागत है आपका हमारे चैनल फाइन ओकल साइंस में दोस्तों मैं आज जो वीडियो बनाने लगी हूँ मैं मेडिकल के उपर वीडियो बनाने लगी हूँ कलैस्ट्रोजी में हम लोग किस तरीके से हेल्थ के चैप्टर को देखते हैं तो हम लोगों को क्या देखना है भिव चाथ में हमारे जो भी नमबर लिखा हुआ है सोना hard में जो भी नमबर लिखा हुं उसका जो भी लोड है या आपके चार्ट में 6000 में जो भी planet बैठे हुए है उनसे संबंदित बिमारी आपको हो सकती है अगर कोई planet नहीं है तो 6000 का जो भी load है वो जिस भी planet के साथ में बैठा हुआ है उससे संबंदित दिक्कत आपको हो सकती है ठीके दोस्तों अब यहाँ पर 6000 का load हो गया मंगल शनी के साथ में बैठा हुआ है तो व्यक्ति को शनी से संबंदित बिमारी हो सकती है शनी क्या देता है शनी आपको blockage देता है दोस्तों एक डर जैसी स्तीती देता है phobia जैसे स्तीती बना देता है अब मैं कभी ठीक नहीं हो पाऊंगा इस तरीकी की स्तिती बना देता है और दोस्तों कौन सी बोडी पार्ट आपका ऐसा रहेगा जिसमें आपके दिक्कत आएगी ही आएगी 6 था उसका लोड जहां पर भी आपके चार्ट में बैटा हुआ है 8 था उसका लोड जहां पर भी आपके चार्ट में बैठा हुआ है उन body part से संबन्दित आपको दिक्कत आएगी ही आएगी और ये पक्की बात है इसके लिए आप आगे जा सकते हैं देखने के लिए जो हमारी डिविजनल चार्ट होते हैं उसमें आप देख सकते हैं उससे आपको confirmation मिल जाएगा कि ये वाला body part आपका effected होगा ही होगा अगर हम इसकी बात करें तो 7 नंबर की राशी का body part हो जाएगा आपका private part की तरफ को हो जाएगा ये body part आपका दिक्कत में रहेगा और 4 नंबर की राशी का body part आपका chest area ये दिक्कत में रहने वाला है और जो इसको दिक्कत हो सकते हैं वो planet से संबंदित हो सकते हैं जो planet आपके अगर किसी के साथ में conjunction में बैटा हुआ है मंगल शनी किसी के चाट में conjunction में और जिस राशी में बैटा है वो body part 100% affected होगा ही होगा आप इसको लगा कर देखना सुत्रों को ठीक है दोस्तों दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकरी अच्छी लगती है तो प्लीज हमारे चैन को स्टाट हो रहा है आप लोगों में से कोई भी करने के लिए इंट्रस्टेड है नीचे दिए के नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं और हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू